सो, दोस्तों, आप लोगों ने ऑफिस पॉलिटिक्स के बारे में सुना होगा, फील किया होगा, देखा होगा, एक्सपीरियंस किया होगा, मे बी पार्ट भी रहे हो। तो जो ऑफिस पॉलिटिक्स होता है, ये कोई ऐसा ऑफिस नहीं है छोटा बड़ा जिसमें ना हो। हाँ, किसी में बहुत कम, किसी में बहुत ज़्यादा। और इसकी वजह से कई कई बार ऑफिस को बहुत अपना वैल्यूएबल बंदा, बहुत ही बढ़िया एसेट छोड़ना पड़ता है, वो छोड़ के चला जाता है। तो इस वीडियो को चाहे वो एग्जीक्यूटिव क्लास के लोग देख रहे हो, चाहे बेसिक एम्प्लॉई लोग देख रहे हो, चाहे ओनर देख रहे हो, सबके लिए ये वीडियो फायदा करेगा। इनफैक्ट जो न्यू ज्वाइनी हैं, जो अपना करियर स्टार्ट कर रहे हैं, जो जर्नी को स्टार्ट कर रहे हैं, उनके लिए भी ये वीडियो बहुत ही हेल्प होने वाला है। इसमें मैं बहुत डिफाइंड प्लानिंग करके नहीं आया हूं कि मैं आपको टक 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 वो पॉइंट्स बताऊंगा, बट यस, मोटे तौर पे जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है 21 इयर्स का कॉर्पोरेट में, वो मैं डेफिनेटली आपको उसके बेसिस पे चीज़ों को बता पाऊंगा। ऑफिस पॉलिटिक्स किसी के लिए भी अच्छा नहीं होता, पहला point. It is really not good for anyone if you are indulge into it, अगर आप उसमें हैं, if you are taking benefit out of it, if you are not taking benefit out of you, आप उसके पार्ट नहीं है, पार्ट बनना चाहते हैं, सबके लिए बता दो, किसी के लिए भी ऑफिस पॉलिटिक्स अच्छा नहीं होता, खासतौर पे कॉर्पोरेट के लिए। वहां पे एक अच्छा एम्प्लॉय मतलब रह नहीं पाता, वो बाहर चला जाता है क्योंकि उसे पॉलिटिक्स नहीं चाहिए। आप किसी बहुत अच्छे और वैल्यूएबल बंदा जो कंट्रीब्यूट कर सकता था, जो एक बहुत बड़ा एसेट हो सकता, उसको लूज कर देते हैं। उसकी, उसके अगर लूज भी नहीं करते तो उसकी सेवाएं, उसका जो सर्विसेज है जो आपको बहुत ऊपर ले जाता, वो भी नहीं आप आ, ले पाते हैं, यानी उसका पोटेंशियल को यूज नहीं कर पाते, यानी एक तरह से ऑप्टिमाइज, ऑप्टिमाइज नहीं हो पाए क्योंकि एक पास आपके पास बंदा है और आप उसको यूज ही नहीं कर पा रहे हो। दूसरा, कई एक ऐसे बंदे को आप प्रमोट कर देते हो या ऊपर बैठा देते हो जो रियल में उतना कैपेबल नहीं है, और बिकॉज ऑफ दैट जो उनके नीचे काम करने वाले लोग हैं वो हमेशा फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं, and because of that ultimately वो कंपनी को छोड़ जाते हैं। और जब छोड़ के जाते हैं नेचुरली वो अच्छी इमेज कैरी करके नहीं जाते। किसी से भी बात करेंगे और नेगेटिव ही करेंगे। कई बार कंपनीज को लगता है हमें क्या फर्क पड़ता है, चार लोग नेगेटिव बातें करेंगे उससे क्या फर्क पड़ता है यार, मैटर तो ओवरऑल नहीं करता, बट एक्चुअली छोटी-छोटी फीडबैक भी मैटर करते हैं मार्केट में, और वो आपको लॉन्ग टर्म असर देता है। मान लीजिए आप बहुत अच्छी कंपनी चला रहे हैं, हो सकता है उस छोटे-छोटे निगेटिव फीडबैक जो अभी चले गए, अगर वो पॉजिटिव होते तो शायद और वैल्यू ऐड होता। तो याद रखिए ऑफिस पॉलिटिक्स को आपको अवॉइड करना है। अब इसके दो तीन तरीके हैं, मैं आपको बता सकता हूं कि ऑफिस पॉलिटिक्स को अवॉइड कैसे करें।
अगर कॉरपोरेट लेवल की बात करें तो कॉरपोरेट लेवल हमेशा एक ट्रांसपेरेंसी रखे। कॉरपोरेट लेवल हर बार, मैं ये एग्जीक्यूटिव के लिए बात बता रहा हूँ, एग्जीक्यूटिव लेवल पे जितने भी बंदे हो एक अपनी ट्रांसपेरेंसी रखिए और एक सजेशन बॉक्स ऐसी जगह रखिए जहाँ पे कभी भी आपका सीसीटीवी ना पहुँचता हो और वहाँ कोई भी अपना सजेशन डाल सकता हो। आप इसको आउटडेटेड बोल सकते हो। इसका एक सब्स्टिट्यूट है थोड़ा मॉडर्न वे में कि आप गूगल सीट भेज दीजिए जो ट्रैक ना करे किसी का ईमेल आईडी, तो गूगल सीट से भी आप फीडबैक ले सकते हैं, ओपन फीडबैक ले सकते हैं। हालाँकि इसमें भी कई बार कुछ लोग झिझकेंगे कि वो उन्हें डर रहेगा कहीं उन्हें ट्रैक ना कर लिया जाए। But yes, open feedback system, open communication and various communication channel channel जो होते हैं वो ऑफिस पॉलिटिक्स को काफ़ी हद तक रिड्यूस कर देते हैं कि ईजी एक्सेस हो, किसी भी लोअर से लोअर you know hierarchy में बंदा हो उसका भी टॉप हियरार्की तक एक्सेस हो कि अपनी बात डायरेक्ट या इनडायरेक्ट वहाँ तक पहुँचा पाए। सो कम्युनिकेशन चैनल अगर बहुत अच्छा होगा तो ऑफिस पॉलिटिक्स हमेशा मिनिमाइज रहेगी। दूसरी बात, ऑफिस पॉलिटिक्स को अगर आपको अवॉइड करना है तो हमेशा एक फेयर इवेलुएशन रखिए, maybe three months, maybe six months, maybe एक साल में एक बार। इस फेयर इवेलुएशन में जहाँ पे टॉप मैनेजमेंट इवेलुएट करता है इंडिविजुअली एक एक हियरार्की को, तो आपको उसमें परफॉर्मर मिलेंगे और उन परफॉर्मर से आपको फिर लीडर चुनने में आसानी होगी। फीडबैक हमेशा आप अपने कस्टमर से भी लीजिए। कई कई बार छोटे छोटे फीडबैक आपको बहुत बड़े इम्पैक्ट फुल डिसीजन लेने में हेल्प करते हैं, तो वहाँ से भी आपको फीडबैक अपना सिस्टम लेना होगा। ये तो रहा एग्जीक्यूटिव के लिए। अब हम बात करने वाले हैं एम्प्लाई के लिए। एम्प्लाई कैसे उस अपने आप को बचाए एक पॉलिटिक्स पॉलिटिकल सिस्टम में। ऑफिस में कभी कोई आपका दोस्त नहीं होता, ये समझ लीजिए। कभी भी ऑफिस में ऑफिस का कोलीग आपका दोस्त नहीं होता, तो कभी भी किसी भी ऑफिस कोलीग से कोशिश करिए कि अपने पर्सनल इंफॉर्मेशन Share मत करिए, किसी से अपने पास्ट को Share मत करिए। अगर आप ऑफिस में अपने पर्सनल और अपने पास्ट को Share करते हैं तो वो जिससे आप Share करते हो वो कभी ना कभी उसको यूज़ करके उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करेगा। कभी भी किसी और एम्प्लाई के बारे में नेगेटिव बात मत करिए, क्योंकि अगर आप किसी के बारे में नेगेटिव बात करते हैं, अभी जिससे आप बात कर रहे हो आपका दोस्त है, कल को अगर आपसे कुछ उससे बात कम हुई या उसका वो दोस्त हो गया तो आपकी बात नेचुरली फ्लोट करने वाली है, जिससे आपको काफ़ी दिक्कत होने वाली है। दूसरा, उसके बाद अगली बात यह है कि कभी भी अपने काम से काम मतलब रखिए और अननेसेसरी ना तो किसी को प्लीज़ करने, खुश करने की कोशिश करिए, ना तो किसी को कोई ऐसा चोट पहुंचाइए किसी बातों से या कोई अपने एक्ट से कि वो आपको जाने अनजाने आपका एक दुश्मन बन जाए ऑफिस में ही। हमेशा अपने काम से काम रखिए। अननेसेसरी सीनियर्स के कमरे में ताक झाँक करना, अननेसेसरी ज़्यादा गुड मॉर्निंग गुड इवनिंग बोलना और बिना बेवजह जाके उसको उसके सामने आना या अपने आप को शो करना, ये नहीं करना चाहिए। क्योंकि अगर आप टैलेंटेड हैं, आप मेहनती हैं, तो मैनेजमेंट में बहुत जल्दी ही, कहते हैं ना, खुशबू बहुत जल्दी फैलने लगती है, तो वो खुशबू मैनेजमेंट के टॉप मैनेजमेंट तक पहुंचेगी, लेटर और सूनर पहुंचेगी ज़रूर। नहीं पहुंचती बहुत दिन तक तो आपके पास ऑप्शन रहता है, छोड़िए उसको। तो ये एक छोटा सा वीडियो था जिससे मुझे लगता है कि कई लोगों को इससे फ़ायदा हो सकता है। इस पे बहुत बड़ा एक ब्रॉड वीडियो लीडरशिप और you know basic mid management, lower management and top management पे भी वीडियो लाने वाला हूँ, एक चेन लाने वाला हूँ लीडरशिप सीरीज़ का, तो वो जल्दी ही लाऊंगा। आप अपने कमेंट दीजिएगा, अपने पॉइंट्स दीजिएगा कि आपको कैसा लगा ये वीडियो छोटा सा, क्या इससे आपको कुछ हेल्प मिलेगी, और फिर आपका अपना क्या राय है ऑफिस पॉलिटिक्स को लेके। Thank you very much, bye bye, take care.